रीट परीक्षा 2021 के अंतर्गत कुछ बड़े सवाल हैं जिनके बारे में आज विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। देखिए साथियों, प्रदेश भर से बहुत से हमारे साथियों की लगातार इसी बात को लेकर कमेंट आ रही है कि आखिर रीट भर्ती परीक्षा 2021 का परिणाम जो इतनी जल्दी जारी किया गया है, इसकी बड़ी वजह क्या है। आज इस वीडियो सीरीज में हम विस्तार से आपके कुछ बड़े सवाल हैं जिन पर विस्तार से चर्चा करने वाले हैं, जिनमें सबसे इंपॉर्टेंट कि आखिर कट ऑफ का लेवल क्या रह सकता है। फर्स्ट लेवल और सेकंड लेवल दोनों में अब के बार नियुक्ति की जो प्रक्रिया है वो किस प्रकार से रहेगी। 10% जो एकेडमिक अंक आपके जोड़े जाएंगे उसके बाद में मेरिट किस प्रकार से प्रभावित होगी। डीएलएड वालों का परिणाम जारी कर दिया गया, जबकि सेकंड ईयर बीएड का परिणाम जारी नहीं होने से जो सेकंड ईयर के विद्यार्थी हैं उनको पात्रता मिलेगी या नहीं मिलेगी। ऐसे ही कुछ तमाम बड़े सवाल हैं जिनके प्रत्येक पहलुओं पर आज हम महीनता से बारीकी से चर्चा करने वाले हैं। आखिर आपको ये भी बताएंगे कि प्रदेश भर से परीक्षार्थियों की ऐसी चार बड़ी मांगें कौन सी हैं जिनको दरकिनार करते हुए परिणाम को जारी किया गया। नमस्कार, आप देख रहे हैं GYANDHARA HARSOLI चैनल और आज हम इस स्पेशल वीडियो में इन्हीं बातों के बारे में विस्तार से आपको बताने वाले हैं। सबसे पहले आपको बता देते हैं कि 2021 की जो ये भर्ती है, 31,000 सीटों पर ये तृतीय श्रेणी अध्यापकों की भर्ती परीक्षा जो कि 26 सितंबर को आयोजित की गई थी एल वन और एल टू के लिए। 2 नवंबर महज 36 दिन के अंदर इसका परीक्षा परिणाम भी जारी कर दिया गया, जिसमें यदि सबसे पहले एल वन की यदि हम बात करें तो एल वन के अंतर्गत आप देख सकते हैं कि रिजर्व कैटेगरी के भी कैंडिडेटों की बात करें तो 1,03,074 रिजर्व कैटेगरी के ये अभ्यर्थी ऐसे हैं जिन्होंने 60% से अधिक अंक प्राप्त किए हैं। कुल मिलाकर हम पहले बात कर लेते हैं पात्रता की कि लेवल फर्स्ट के अंतर्गत कुल कितने कैंडिडेट हैं जो कि पात्र हुए हैं। लेवल फर्स्ट में जनरल कैटेगरी जो जिसके लिए न्यूनतम 60% की अर्हता थी, उसमें एक दशमलव तिरसठ लाख अभ्यर्थियों ने पात्रता हासिल की, जिसमें कैटेगरी वाइज आप देख सकते हैं 60% से अधिक 1,03,074 रिजर्व कैटेगरी के, जबकि रिजर्व कैटेगरी के ही 55% जो उनकी न्यूनतम पात्रता थी वो हासिल करने वाले 1,40,000 और 40 परीक्षार्थी हैं। स्पेशल कैटेगरी की बात करें तो विधवा, परित्यक्ता, भूतपूर्व सैनिक जिनके लिए न्यूनतम पात्रता अंक 50% थे 2,913, दिव्यांग 7,829 और सहरिया जिनके लिए मात्र 36% न्यूनतम अर्हता थी उन्हें कुल 16,938 परीक्षार्थी इसके लिए पात्र हुए हैं।
एल टू की बात करें तो एल टू में कुल मिलाकर देख सकते हैं रिजर्व कैटेगरी के 60 प्रतिशत से अधिक पात्रता लेने वाले कुल कैंडिडेट तीन लाख उनतीस हज़ार छः सौ चालीस हैं, जबकि रिजर्व कैटेगरी की न्यूनतम अर्हता थी पचपन प्रतिशत, इसमें भी तीन लाख बयासी हज़ार एक सौ बारह परीक्षार्थी हैं। यह आंकड़ा आपके सामने स्क्रीन पर है, जिसमें आप देख सकते हैं विधवा, परित्यक्ता, दिव्यांग और शहरिया जनजाति के अभ्यर्थी भी कुल अपनी न्यूनतम पात्रता प्राप्त करने वालों की संख्या आपके सामने है। अब यहाँ देख लेते हैं कि कुल एल वन और एल टू में एल वन के अंतर्गत बारह लाख सड़सठ हज़ार नौ सौ पिचासी अभ्यर्थी थे, जिनमें से दस लाख उन्नीस हज़ार सात सौ चौंसठ ने परीक्षा दी और इनमें से तीन लाख तीन हज़ार छः सौ चार को पात्रता मिली। वहीं दूसरी तरफ देखें तो द्वितीय लेवल में ये आंकड़ा बढ़कर दुगने से भी ज़्यादा सात लाख तिहत्तर हज़ार छः सौ बारह पहुंच गया। अब यहाँ पर एक जो बड़ा इशू है वो ये है कि पिछले दस वर्षों में चार बार रीट और टेट परीक्षा आयोजित की गई, जिसमें मात्र लगभग 12 लाख परीक्षार्थियों को पात्रता दी गई। इसी के विपरीत इस वर्ष अकेली रीट परीक्षा ने ही 11 लाख परीक्षार्थियों को पात्रता का प्रमाण पत्र उपलब्ध करा दिया। इसी से आप अनुमान लगा सकते हैं कि ये कंपटीशन, ये प्रतियोगिता कितनी कठिन थी और इसमें कट ऑफ का स्तर भी कहाँ तक जा सकता है। लेकिन जो बड़ी अच्छी बात है इसके लिए वो ये कि सरकार के द्वारा स्पष्ट किया गया कि अब की बार एल टू में जो पोस्टिंग दी जाएगी उसके लिए बोर्ड के द्वारा अलग से पोर्टल बनाया जाएगा, जिसमें ऑनलाइन परीक्षार्थियों से जो कि पात्रता में सफल हुए हैं और मेरिट को जो डिजर्व करते हैं, ऑनलाइन चॉइस लॉक कराई जाएगी, जिसमें उनको जिला और सब्जेक्ट चूज करना होगा। इसका फ़ायदा ये होगा कि एक तो वेटिंग लिस्ट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और दूसरा किस ज़िले में कितनी सीटें वैकेंट हैं पारदर्शिता के साथ तुरंत प्रभाव से उनको भी भरा जा सकेगा। लेकिन वहीं दूसरी तरफ जल्दबाजी में परिणाम आने की वजह से जो नुकसान बीएड द्वितीय वर्ष वाले परीक्षार्थियों को उठाना पड़ा, क्योंकि सरकार के द्वारा स्पष्ट किया गया था कि डीएलएड और बीएड दोनों अंतिम वर्ष के परीक्षार्थियों को इसमें पात्र माना जाएगा। वहाँ डीएलएड वालों का तो परिणाम जारी कर दिया गया, लेकिन अभी तक बीएड का परिणाम की तो बात छोड़िए, अभी बहुत से यूनिवर्सिटीज ने तो टाइम टेबल भी परीक्षा का जारी नहीं किया है। राजस्थान यूनिवर्सिटी ने हालांकि 15 नवंबर से परीक्षा प्रारंभ करने का टाइम टेबल तो जारी कर दिया, लेकिन इसका परिणाम कब होगा, कब जारी किया जाएगा और रीट का फाइनल परिणाम कब जारी होगा, अंतिम सूची कब आएगी, इस पर अभी भी सवाल है। ऐसे में बीएड द्वितीय वर्ष के जितने भी छात्र हैं उनके सामने संकट ये है कि आखिर उनको पात्र माना जाएगा या नहीं माना जाएगा।
इसी बात को लेकर बेरोजगारों के कुछ बड़े सवाल आते हैं। बेरोजगारों ने पूछा है कि जब इस भर्ती प्रक्रिया में एसओजी की मांग चल रही है और एसओजी इसकी जांच कर रही है, तो फिर एसओजी की जांच में यदि पेपर लीक की पुष्टि हो जाती है तो फिर ऐसे में सरकार क्या करेगी। बेरोजगारों का दूसरा बड़ा सवाल कि सीबीआई जांच की याचिका जब हाई कोर्ट में लंबित है तो परिणाम इसके पहले क्यों जारी किया गया। तीसरी बड़ी मांग की एल वन में बीएड वालों की एंट्री की याचिका अभी भी लंबित है, इस पर निर्णय होना अभी बाकी है और उससे पहले परीक्षा परिणाम देना भी कहीं ना कहीं परीक्षार्थियों के लिए एक संशय का विषय है। अंतिम कि इसका जो मुख्य आरोपी है विश्नोई, भजनलाल विश्नोई अभी फरार चल रहा है, उसकी गिरफ्तारी होगी और उसके बाद कितने बड़े खुलासे हो सकते हैं इसकी को लेकर भी अभी बेरोजगार परीक्षार्थी मांग कर रहे हैं। लेकिन जो भी हो, परिणाम जारी होना बेहद अच्छी बात है। सरकार का ये एक बहुत बड़ा सराहनीय कदम है कि इतनी बड़ी भर्ती परीक्षा को आयोजित करवाना और उसका परिणाम जारी करना ये कोई मामूली बात नहीं है, बड़ी उपलब्धि है। लेकिन फिर भी इतना ज़रूर है कि अकेले इस वर्ष 11 लाख पात्रता पाने वाले परीक्षार्थी अब Cut-off की आस लगाए बैठे हैं कि आखिर Cut-off का आंकड़ा कितना रह सकता है। देखिए, बिल्कुल स्पष्ट नहीं है, लेकिन इतना ज़रूर है परीक्षार्थियों की मांग पर हम आपको एक आंकड़ा बता सकते हैं कि लगभग जो आंकड़े हमने बताए हैं आप स्क्रीन पर भी इनको देख सकते हैं कि एल वन और एल टू के अंतर्गत जो पात्र कैंडिडेट हैं उनमें एल वन की यदि बात करें तो अकेले एल वन के अंतर्गत तीन लाख और तीन हज़ार के आसपास, ती एक सॉरी एक लाख और बत्तीस हज़ार आठ सौ पचपन स्टूडेंट हैं जिनको पात्रता मिली है और वहीं एल टू में सात लाख तिहत्तर हज़ार। और साठ प्रतिशत से अधिक अंकों की बात करें तो वो आंकड़ा भी काफ़ी चौंकाने वाला है और वो आंकड़ा भी स्पष्ट करता है कि कहीं ना कहीं Cut-off सत्तर प्रतिशत से तो ऊपर ही रहने वाली है, क्योंकि साठ प्रतिशत के दायरे में जब रिजर्व कैटेगरी के ही एक लाख तीन हज़ार परीक्षार्थी हो सकते हैं तो फिर Cut-off कहीं ना कहीं सत्तर प्रतिशत से ऊपर रहने की ही संभावना है। ऐसे में जो Cut-off का आंकड़ा संभावित बनता है एल वन में, जनरल में 130 प्लस से कम Cut-off रहने वाली नहीं है। जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस तीनों कैटेगरी की Cut-off यदि एल वन की बात करें तो 130 से कम नहीं रहेगी और एल टू की बात करें तो 120 से कम रहने वाली नहीं है। हम ये कह सकते हैं एल वन में 130 प्लस और एल टू में 120 प्लस परीक्षार्थी अपने आप को चयन की सूची के दावेदार की दौड़ में शामिल मान सकते हैं। मैं एक बार पुनः आपको याद दिला दूं, ये कोई आधिकारिक और प्रमाणिक आंकड़े नहीं हैं, अनुमान पर आधारित है। परीक्षार्थियों का जो परिणाम जारी हुआ है उस सर्वे के आधार पर जो आंकड़े जुटाए गए हैं वो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं। उसमें कट ऑफ एक दो अंक कम और ज़्यादा भी हो सकती है। अब यहाँ बात कर लें एल वन में रिजर्व कैटेगरी की एम बी एस सी की, तो एम बी सी में एल वन में 125 प्लस और एल टू में 115 प्लस परीक्षार्थी अपने आप को परीक्षा की दौड़ में मान सकते हैं। एससी कैटेगरी की बात करें तो एल वन में 115 प्लस और एल टू में 105 प्लस, एस टी में 120 प्लस और एल टू में एस टी के अंतर्गत 110 प्लस परीक्षार्थी अपने आप को दौड़ में मान सकते हैं। ये सर्वे आधारित और परिणाम आधारित विश्लेषण पर आधारित आंकड़े हैं जिन पर हमने ये कट ऑफ का अनुमान आपको देने का प्रयास किया। फिर भी सरकार की तरफ से, बोर्ड की तरफ से जो अंतिम आंकड़े आएंगे वो मान्य होंगे। बोर्ड अध्यक्ष के द्वारा स्पष्ट कर दिया गया है कि जल्दी फाइनल रिजल्ट जारी किया जाएगा। ये परिणाम अंतिम परिणाम नहीं है, प्रोविजनल परिणाम है। अंतिम परिणाम परीक्षार्थियों के एकेडमिक 10% अंकों के साथ तैयार करके और फिर जारी किया जाएगा और उसी के साथ कट ऑफ भी दी जाएगी कि कितने अंक वाले परीक्षार्थी अपने आप को इस शिक्षक के लिए योग्य मान सकते हैं। फिर भी रीट परीक्षा के बारे में यदि आपकी कोई क्वेरी है, कोई सवाल है तो आप ज़रूर हमें बताएं कमेंट करके। आपके कमेंट के आधार पर मैं आपकी समस्या के समाधान का पूर्ण प्रयास करूंगा। लेकिन इतना ज़रूर है कि रीट परीक्षा आयोजित करवाना और महज 36 दिन में इसका परिणाम देना, ये सरकार का बेहद ही सराहनीय कदम है। इससे दीपावली पर बहुत से ऐसे बेरोजगार अभ्यर्थी, परीक्षार्थी जो लंबे समय से तैयारी कर रहे थे, उनके लिए ये एक सरकार की तरफ से बड़ा तोहफा है। इसके लिए बोर्ड और सरकार सभी प्रशंसा के पात्र हैं। फिर भी परिणाम जो भी रहा हो, कट ऑफ जल्दी आपके सामने दिखाई देगी और जो भी होगा सभी पारदर्शिता के साथ है, इसमें आप किसी भी प्रकार का संदेह ना करें। फिर भी रीट से जुड़ी आगे जो बड़ी अपडेट होगी आप तक उसे पहुंचाने का पूरा प्रयास करेंगे। तब तक लगातार आप बने रहे हमारे साथ में और प्रत्येक बड़ी खबर का नोटिफिकेशन शिक्षा से जुड़ी पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। आज की इस स्पेशल वीडियो में साथियों बस इतना ही। नमस्कार।